तो दोस्तों आज की हमारी इस मूवी का नाम है दम मदर्स मिल्ग जो की एक साइकोलोजिकल हॉरर थ्रिलर मूवी है जिसमें एक उनिवर्सिटी प्रोफेसर एक लड़की को किड्नेप कर लेता है लेकिन क्यूं ये जानेंगे हम आगे वीडियो में तो चलिए वीडियो शुर मूवी के शुरू होते ही हम देखते हैं कि एक आदमी अपना ब्रेकफास्ट बना कर खा रहा है और फिर वो उसे खत्म करके एक रूम में जाता है जहां पर एक लड़की बंदी हुई थी और फिर वो उसे बॉक्स में बंद करके वहां के सफाई करता है यानि कि ये लड़क कर लेती है जब क्लॉड अपने घर पर होता है जब क्लॉड अपने घर पर होता है तब भी वो ब्रेस्ट फीडिंग के वीडियो देखता रहता है फिर सीन चेंज होता है और यहां एक लेड़ी अपने बच्चे को अपनी छोटी बेहन कीम के पास छोड़कर रनिंग के अपने साथ गाड़ी में डाल कर ले जाता है और कीम की सिस्टर का बेबी वही पर अकेला था गार्डन में कीम को घर लाकर क्लॉड उसके हाथ पे और मुझ खोलता है तो कीम उससे बच्चे के बार में पूछती है और यहीं से क्लॉड को ये पता चलता है की वह बच्चा कीम का नहीं है जबकि क्लॉड उसे उस बच्चे की मां समझकर उठा कर लाया था जिससे सुनने के बाद में क्लॉड तोड़ा निराश होता है और फिर क्लॉड कीम के लिए कुछ खाने का लेने के बहाने यहां से चला जाता है क्लॉड के जाने के बाद में किम अपने आपको छुड़वाने की कोशिश करती है लेकिन वो एक मजबूट चेन से मदी हुई थी फिर नेक्स्ट डे जब किम की नीद खुलती है तो क्लॉड उसके लिए ब्रेकवास लाता है और किम उसे उसे यहाँ पर लाने का कारण पूछती है जिस पर वो उसे एक अजीब सा रिजन बताता है उसे किड्नेप करने का क्लॉड किम से कहता है कि वो उसे यहाँ पर उसकी नरीशिंग मदर बनाने के लिए लाया है मतलब कि वो उसे यहाँ पर ब्रेस्ट फीडिंग के लिए लाया है लेकिन कीम अभी तक मा नहीं बनी थी जिसके बाद में क्लॉड कीम से थोड़ी बाते करता है और उसकी डेटेल्स लेता है क्योंकि कीम को अब यही पर रहना था कीम को यह पता चल गया था कि वो पहली लड़की नहीं है जो की यहाँ पर आई है जिससे क्लॉड मार चुका है और अब कीम यह जानने के बाद में बहुत ज़्यदा डरी हुई थी कि क्लॉड उसे न मार दे जिससे सुनने के बाद में क्लॉड कीम से वादा करता है कि वो उसे कोई नुकसान नहीं पोचाएगा और वो उसे एक दिन छोड़ देगा कलोड कीम को ब्रेकफस्ट खाने के लिए देता है लेकिन कीम उसे नहीं खाती जिसके बार में वो कीम के फिर से हाथ और मुँ को बांद देता है क्योंकि वो अब जो उसके साथ में करने जा रहा था वो कीम को बिलकुल भी पसंद नहीं आता कलोड कीम को दिवार के साहरे बांद कर उसके ब्रेस्ट की मसाज करता है लेकिन कीम चाकर भी कुछ नहीं कर पा रही थी कीम लिटरेचर के पढ़ाई कर रही थी और वो एक नौवल लिखना चाहती थी और कलोड उसे लिखने के लिए नोटबुक और पेन लाकर दे देता है फिर वो कीम को ये बताता है कि उसकी बहन का बच्चा सही सलामत अपने घर पर पहुँच गया है और ये सुनने के बार में कीम थोलग रिलेक्स फिल करती है शाम को कलोड डिनर के समय कीम को खाने के लिए एक स्पेशल टाइप का लिवर आफर करता है जिसे कीम नहीं खाती और ये देखकर कलोड को गुस्सा आ जाता है वो कीम को वापस उसके बेट से बान देता है और वो उसका सामने कई अलग-अलग तरीकी डिशेज मजे ले लेकर खान लगता है कीम दो-तिन दिनों से भुकी थी और कलोड को खाता हुआ देखकर उसका मन मचल रहा था लेकिन कलोड उसे एक special type की डिशी खिलाना चाता था काफी देर तक ऐसा ही चलता है और फिर कीम कलोड से कहती है कि वो वो सब कुछ खाने को तयार है जो कि कलोड उसे खिलाना चाता है कलोड चेक करने के लिए लिवर से बनी उसी डिश को जमीन पर फेक देता है जिससे कीम खाने के लिए दोड़ती है और कीम को इसा जानवर जैसा खाता हुआ देखकर कलोड उसे दूसरी प्लेट में वही डिश खाने को देता है और फिर अगले दिन कलोड ये देखता है कि किम को लिखने से ज़ादा sketching में interest है और वो उसे drawing pad और crayons लाकर दे देता है जिससे कि किम बस यही लिखती है I will kill you और उसे रंगों से छुपा देती है Claude को breast feeding करनी थी और वो अनजाने में एक वारी लड़की को उठा कर ले आया था जो कि breast milk develop नहीं कर सकती थी और इसलिए Claude उसे artificial तरीके से breast milk को develop कराना चाता था जैसे कि उसे अलग-अलग tablets देकर उसके breast की रोज massage करके और उसे अलग-अलग तरीकी dish देकर जिसमें कि वो liver वाली dish भी शामिल थी किम Claude से कहती है कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो वो क्या करेगा जिस पर Claude उसे कहता है कि वो उसे steroid देकर उसके hormones develop करवाएगा और अगर ये सब भी काम नहीं आया तो pregnancy इसका last option होगा किम अक्सर ड्राइंग में यही लिखती थी कि I will kill Claude ताकि उसे यह याद रहे कि वो कैसे निकल सकती है तभी Claude उसके ड्राइंग चेक करता है और किम उसे रंगों से चुपा कर एक सूरज की डिजाइन बना देती है वो Claude से कहती है कि ये एक सूरज है और उसे देख कर उसे सूरज की याद आती है क्योंकि उसना सूरज के दिनों से नहीं देखा है और फिर क्लॉड उस ड्राइंग को दिवार पर ही टांग देता है किम यहां से बाहर निकलने की प्लानिंग करती है और खुद को एक्सेसाइस करके फिजिकली स्ट्रॉंग भी बनाती है कब उसे किसके जरूत पड़ जाए क्लॉड कीम को बस कपले चेंज करते टाइम ही खोलता था जब वो पूरी तरह से आजात होती थी और कीम इसको नोटिस कर लेती है फिर क्लॉड कीम को सुरज दिखाने पहली बार बाहर लेकर जाता है और वो उसे ही बताता है कि बच्पन में उसके पिता उसकी माँ को छोड़ कर चले गए और उसकी माँ अलकोहॉलिक हो गई फिर एक दिन जब उसकी माँ बहुत ज़्यादा ड्रंक थी तो क्लॉड से गलती से उसके घर में आग लग गई वो अपनी माँ को बचाने के लिए उसे उठा रहा था लेकिन उसकी माँ बहुत ज़्यादा नशे में थी और वो अपनी नीन से नहीं जाग पाई क्लॉड तो बच गया लेकिन उसकी माँ आग में जल कर उसी घर में मर गई फिर एक दिन क्लॉड कीम के पास आता है रूम में एक बड़े से इंग्जेक्शन में अपने सीमन को लेकर जिससे की वो कीम को प्रेगनेंट कर सके कीम क्लॉड को ऐसा करने के लिए मना करती है और वो उससे कहती है कि वो सिर्फ breast feeding के लिए इतना नीचे गिर सकता है वो ये सब किसी बाजारू ओरत से भी करवा सकता है उसे कई सारे पेसे दे कर जिसके जवाब में वो ये कहता है कि वो ये सब कुछ try कर चुका है लेकिन उसे satisfaction नहीं मिला और अगर कीम ये सब करने के लिए मना करती है तो वो खुद उसे जबरदस्ती pregnant करेगा कीम को ये पता था कि क्लॉट थोड़ा संकी है और वो अपनी बात मनवाने के लिए उसे मार भी सकता है और फिर finally कीम उस injection से क्लॉट के सीमन को inject करती है जिससे कि वो pregnant हो सके कीम अप क्लॉट के साथ में थोड़ा थोड़ो corporate कर रही थी और फिर एक दिन क्लॉट बहुत ज़्यादा drink करके आता है और कीम को अपनी feelings बताता है कि वो अकसर उसके सपनों में आती है जो कि उसे सोने नहीं देते हैं और वो कीम से प्यार भी करने लगा है ये सीन यहें पर कट हो जाता है और फिर कुछ दिनों तक ऐसे ही चलता है और फिर एक दिन कीम क्लॉट से आईस क्रीम और आचार खाने के लिए मांगती है क्लॉट समझ जाता है कि वो pregnant है और मनी मन खुश होता है क्लोड मार्केट से आइसक्रीम और अचार के साथ साथ कीम के लिए मेकप की कीट और उसके लिए एक बहुत ज़्यादा खुबसूरत ड्रेस भी लेकर आता है लेकिन कीम उससे कहती है कि वो उस ड्रेस को तब ही पेनेगी जब वो उसके लिए एक बड़ा सा आइना लेकर आये उसे देखने के लिए कलॉड कीम के सारी डिमांड को पूरी कर देता है और फिर एक दिन दोनों साथ में बेटकर डिनर करते हैं कलॉड कीम के लिए मेंगी मेंगी वाइन्स लेकर आया था लेकिन कीम बस कम्या निकाल रही थी और कलॉड केता है कि वो उसके लिए इतना सब कर रहा है जबकि वो उसे मानना चाती है क्योंकि वो उसकी ड्राइंग वाले मेसेज को पढ़ चुका है क्लॉड कीम से अब प्यार करने लगा था लेकिन कीम को घर जाना था अपनी फैमिली के पास में क्लॉड आगे ये कहता है कि उसे कीम को यहाँ पर नहीं लाना था और उसके पास बस एक तरीका है इन सब चीजों से चुटकारा पाने का सीन यही पर कट होता है और हम देखते हैं कि क्लॉड को अक्सर बूरे सपने आते हैं जिसमें वह खुद को अपनी मा के साथ में देखता है ब्रेस्ट फिडिंग करते हुए लेकिन अब उसके सपनों में उसकी मा के साथ साथ किम भी आने लगी है जो कि उसे सिड्यूस करती है क्लॉड अपने सपनों से तंग आकर आदी रात को अपनी नीन से उठता है और वो सीधा कीम के कमरे में जाकर उसे दिवार के सहरे बांद देता है और उसके ब्रेट से दूद पीने की कोशिश करता है लेकिन कीम के ब्रेस्ट अभी भी मिलक को डेवलप नहीं कर रहे थे और गुसे में आकर क्लॉड कीम के ब्रेस्ट पर दाद गड़ा देता है और वहाँ का मास काट कर निकाल देता है जिससे की कीम को बहुत ज़दा दर्द मحسوس होता है और वो दर्द के मारे बहुत जोर जोर से चिलाती है और फिर क्लॉड को बाद में अपने किये पर बहुत ज़्यादा दुख होता है लेकिन अब कुछ भी नहीं किया जा सकता फिर सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि कीम बेटी हुई थी और उसके ब्रेस्ट पर बेंडेजिस लगी हुई थी और कीम के गाओ अब थोड़े ठीक थे लेकिन वो अभी भी शौक में थी और उसे ये डर था कि क्लॉड उसे कभी भी मार देगा फिर एक दिन क्लॉड अपने फ्रेंड डेविड के साथ में दो दिनों के लिए टाउन से बाहर जा रहा था एक मैच को देखने के लिए और कीम क्लॉड के जाने से पहले डिनर में एक इस्टेक की मांग करती है क्योंकि मीट के स्टेक में एक बड़ी सी हड़ी होती है फिर क्लॉड कीम को डिनर में स्टेक देकर चला जाता है जिसे कीम जल्दी जल्दी साफ करती है और बड़ी वाली हड़ी को निकाल लेती है क्लॉड को मारने के लिए और फिर Claude जब वापस से कीम के कमरे में आता है तो कीम उस बड़ी सी हडडी से Claude की गरदन पर हमला कर देती है जिससे कि Claude गहल हो जाता है Claude जल्दी से कीचन में जाकर अपने गले पर बेंडेजस लगाता है और उसे वहाँ पर वो सब याद आता है जो की उसने कीम के लिए किया जिसके बार में Claude कीचन से एक बड़े से चाकू को निकालता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि डेविड Claude को लेने के लिए आया था और अंदर Claude मरा हुआ पड़ा था Claude ने खुद का गला काट कर अपने आपको मार लिया था और अंदर कीम बस चिलाए जा रही थी फिर मूवी के आखरी सीन में हम यह देखते हैं कि कीम अपने घर पर है अपनी सिस्टर के साथ में और वो थोड़ा डिस्टरब लग रही थी जिसके बार में यह मूवी यही पर एंड हो जाती है तो गाइज मूवी बेस्ट है एक साइकोपाथ आदमी क्लॉड के ऊपर जिसने अपने बच्पन में अपने मा और बाप दोनों को खो दिया लेकिन उसके बड़े होने तक उसे यह लगता था कि उसे ब्रेस्ट फीडिंग की जरूर थे क्लॉड की यह बीमारी बस मेंटली थी उसे यह लगता था कि ब्रेस्ट फीडिंग से उसके सपने बंद हो जाएंगे और वो इसलिए पार्क से कीम को पकड़ कर लाया था क्यूंकि वो एक बच्चे को घुमा रही थी लेकिन क्लॉड को बार में पता चलता है कि वो बच्चा उसका नहीं है और वो उसे आर्टिफिशली तरीके से प्रेगनेंट करने की कोशिश करता है ताकि कीम उसे ब्रेस्ट फीडिंग करवा सके दोस्तों आपको ब्रेस्ट फीडिंग सुनकर अजीब लग रहा होगा लेकिन मैं आपको यह बता दू आईएगा तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें कमेंट करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि बहुत सारे वीडियो जल्दी आने वाले हैं